आज हम पढ़ने वाले हैं units. Units क्या होती है, units कितनी होती है और units क्या काम आती हैं। और लास्ट में एक एग्जांपल से रिलेट भी करवाऊंगा जिससे आपको समझने में आसानी हो।
मैं कभी भी ये नहीं कहता कि सब कुछ आसान है। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप मानते हैं कि सब कुछ आसान है तो धीरे धीरे आपके लिए सब कुछ आसान होता चला जाता है। और अगर आप ये मानते हैं कि आपके लिए सब कुछ मुश्किल है तो ना चाहते हुए भी आपकी जो ब्रेन है, आपका जो माइंड है, वो उसको मुश्किल बनाता चला जाता है।
सबसे पहले एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। आप जिस घर में रहते हो वह घर रेत, ईंट और सीमेंट जैसी चीज़ों से बना हुआ होता है। तो ये जो चीज़ें हैं वो बेसिक unit का काम करती हैं, यानी कि इनसे ही घर बनता है। वैसे ही साइंस या फिजिक्स में टोटल सात unit होती है जिनसे पूरी की पूरी साइंस चलती है। इनको और डिवाइड नहीं किया जा सकता, ये ओरिजिनल units होती हैं। unit एक ऐसा system है जिसको पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्ट किया गया है, जो कि फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए काम आता है। पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्ट करने का कारण ये है कि कोई कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। यदि ऐसा हो कि किलो को फॉरेन में फीट बोला जाए, तो जब भी फॉरेनर यहाँ पे आएंगे तो वह पाँच किलो शक्कर की जगह पाँच फीट शक्कर बोलेंगे, तो यहाँ पे एक बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। इसलिए पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्ट किया जाना ज़रूरी था। तो unit की डेफिनेशन क्या हो जाएगी? Unit की डेफिनेशन होगी, unit is an internationally accepted reference standard to measure a physical quantity. Units जो होती है वो सात होती है, जो पूरी की पूरी साइंस और फिजिक्स का बेस है। तो पहली फिजिकल क्वांटिटी है length, जिसकी unit होती है meter. second है mass, जिसकी unit होती है kilogram. Time second, electric current ampere, temperature kelvin, amount of substance mole, luminous intensity candela. तो इन सबको हमें याद नहीं करना है, हमको ऊपर की तीन unit को ही याद रखना है, length, mass और time. ये जैसे जैसे रूटीन में आती जाएंगी वैसे वैसे याद हो जाएंगी। जैसे कि टमाटर होता है, उसको कभी हम याद नहीं करते, वो हमारे रूटीन में होता है इसलिए हमें याद हो जाता है। इन सातों फिजिकल क्वांटिटीज को ऐसा ही बोलते हैं, यानी कि system ऑफ इंटरनेशनल या फिर system इंटरनेशनल, जो मैंने पहले बताया था कि ग्लोबली एक्सेप्टेड system है ये। अब बात करते हैं पार्ट्स की। Units के दो पार्ट होते हैं, एक fundamental unit और एक होती है डिराइव्ड unit. Fundamental unit का मतलब होता है बेसिक unit, जिनको और डिवाइड नहीं किया जा सकता। जैसे कि इन सातों unit में से किसी को भी और डिवाइड नहीं किया जा सकता, जैसे meter है, kilogram है, second है, तो ये सारी fundamental units है। अब जो डिराइव्ड unit है उसमें हमें नाम से ही पता पड़ता है कि इनको डिराइव किया जा सकता है, यानी कि डिवाइड किया जा सकता है। जैसे कि एरिया का एग्जांपल लेते हैं। एरिया की unit क्या होती है? Metre square. Metre square का मतलब meter इंटू meter, और meter क्या है? Length है, जो कि सातों फिजिकल क्वांटिटीज में से ही है।
तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि समझ में आ गया हो तो कमेंट करें कि अगला वीडियो किस टॉपिक पर हो। धन्यवाद।